हाई फ्रेंड्स सबको नमस्कार काफी आदमी चो पूछ रहा था सर नार्मल स्कोटर का जो मेटर रेडिन दिखाता है जो डिस्टेंस उसमें ओला का ज्यादा देखा रहा करके मैं उसको चेक करने के लिए मैं रेगिलर आफिस जाने आने जाने का जो रास्ता था 17.3 17.4 था म अब उसका एक बार ब्लेट में भी दुबार आप लोग को पूलिस चेक करके देखाऊंगा 17.2 आया मैं इसको जीरो में लेका आया था 17.2 है यह मेरा घर में चार्जिंग में लगा हुआ है अब यहां डिस्टेंस देख सकता है जीरो पर कर दिया एक बार अबोर्ट में भी देख लिजे वैसे इसमें ट्रिपमेटर नहीं है 61 किलोमेटर का डिस्टेंस दा मैं बीच में कैम ब्रेक नहीं करूंगा कैम स्विच आप नहीं करूंगा कंटिनू राइड करूंगा फिरो आफिस में जाके मैं एक बार टोटल केतना रीडिंग आया वो भी दिखा दूंगा मैं आ गया हूँ काइम भी ब्रेक नहीं कुछ नहीं किया 17 किलोमेटर इसमें पॉइंट्स नहीं दिखाता है आप आइडिया लगा सकते हो यह बॉट फोन में जाने के बाद में 17 किलोमेटर हो टाप स्पीड 7641 या यावरे स्पीड था काइम भी में बीच में रुकता नहीं हो यह एक बार निकल गया है तो फिर आप इस आने के बाद ि reckless चाप करते हैं सिखिलन में में रुखता हैं उससे कोई इसका डिस्टेंस में कोई फरक नहीं आता है कि एक बार ने रिपीट रिपीट काफी टाइम किया था मैं लेकिन एक चीज है जो स्पीड हमको 80 दिखाता है तो वेहिकल में 75 72 होगा वो स्पीड कम थोड़ा ज्यादा दिखाता है एक्च्वल में 95 म में रेस किया यह वही में बुलेट में 95 में रेस करने से आप्ट आफ कंट्रोल जैसा होता है लेकिन इसमें तो आराम से 95 क्रास हो गया एक बार आटारा दिखा रहा था शायद वही 17.88 बीच में होगा इसमें बीच में पॉइंट नहीं है बुलेट में होता है बुलेट में यहां पर 17 दिखा रहा है चलेगा यतना चोटा 200-300 मेटर का जो अंतर है चलता है बाकी अलेटरी स्कूट में क्या होता है दस किलो मेटर चलान से 12 किलो मेटर ऐसे कुछ दिखाता है इसलिए यह वीडियो बनाया था चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में सबको नमस्कार थैंक यू